नमस्कार दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। आज है 20 अप्रैल 2020 और 20 अप्रैल 2020 से जितने भी CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसको आज हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए। वहाँ पे आपको सारे दिन का PDF हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और दोस्तों वहाँ पे आपको मंथली PDF भी मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो क्वेश्चन रखा है जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में पहली बार बिहार के किस महिला को एसबीआई के केंद्रीय कार्यालय मुंबई में उप प्रबंधक निदेशक बनाया गया है? तो दोस्तों उनका नाम है सलोनी नारायण, ठीक है, बी ऑप्शन इसका सही हो गया। और ये बिहार की पहली ऐसी महिला बनी है जिनको जिनका चयन एसबीआई के केंद्रीय कार्यालय में मुंबई में उप प्रबंधक निदेशक के पद पर नियुक्त किया गया है। और सलोनी नारायण जो है ये भागलपुर की रहने वाली हैं और पहली बार किसी बिहारी महिला को यह पद दिया गया है, ठीक है। अब दोस्तों नाम आया है भागलपुर का, तो चलिए इसके बारे में कुछ जानते हैं। तो दोस्तों ये आ गया बिहार का मैप और ये रहा भागलपुर जिला। भागलपुर जिला का सीमा और किस किस जिला से सटा हुआ है? तो देखिए कटिहार है, पूर्णिया है, मधेपुरा है, खगड़िया है, मुंगेर है और बांका है, ठीक है। अब दोस्तों नाम आया भागलपुर का, तो चलिए इसके बारे में भी कुछ जानते हैं। तो दोस्तों भागलपुर जिला के साथ साथ एक प्रमंडल भी है और भागलपुर जिला का मुख्यालय भागलपुर में ही है। भागलपुर प्रमंडल के अंतर्गत दो जिला आता है, भागलपुर और बांका। और यह बिहार के मैदानी क्षेत्र का आखिरी सिरा और झारखंड और बिहार के कैमूर की पहाड़ियां का मिलन स्थल है। और पुराणों में और महाभारत में इस क्षेत्र को अंग प्रदेश का हिस्सा माना गया है। और भागलपुर के जर्दालू आम तथा कतरनी चावल को जीआई टैग मिला हुआ है। विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य भागलपुर में है, जिसका स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ है। भागलपुर को बिहार का सिल्क सिटी कहा जाता है। भागलपुर में फल अनुसंधान संस्थान है। भागलपुर तसर रेशम के लिए प्रसिद्ध है। विक्रमशिला विश्वविद्यालय भागलपुर में है। विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक धर्मपाल थे। 1855 में सिद्धू, कांदू और चांद भैरव इन चार भाइयों ने मिलकर भागलपुर में संथाल विद्रोह किया था। और 1855-56 में संथालों ने भागलपुर राजमहल में अपनी सरकार की घोषणा की थी। और भागलपुर राजमहल को दमन एकोह के नाम से भी जाना जाता है। और दीप नारायण सिंह के प्रयत्नों से बिहार प्रांतीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन जो कि 9 और 10 अप्रैल 1909 को हुआ था, ये भागलपुर में ही संपन्न हुआ था। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार द्वारा बिहार को कितना कोरोना रैपिड टेस्ट किट उपलब्ध कराया गया है? तो केंद्र सरकार के द्वारा राज्य को, बिहार को 6240, ठीक है, corona rapid test kit, rapid test kit उपलब्ध कराया गया है। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। इस किट से मात्र 10 मिनट में कोरोना टेस्ट का रिजल्ट देखा जा सकता है और साथ ही रोगियों का इम्यूनिटी पावर को भी दर्शाता है, यानी इम्यूनिटी पावर का क्षमता भी इसे चेक किया जा सकता है।
और दोस्तों इससे राज्य में कोरोना टेस्ट में तेजी आएगा और बिहार को मिलने वाला यह पहला किस्त है रैपिड टेस्ट किट का और बिहार को और भी किट आगे उपलब्ध कराया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बिहार के बौद्ध स्थलों में फंसे किस देश के पर्यटकों को 22 22 अप्रैल को उसके देश पहुंचाया जाएगा? तो दोस्तों म्यांमार के पर्यटन फंसे हुए हैं, ठीक है, इनको 22 अप्रैल को उनके देश पहुंचाया जाएगा। ये ऑप्शन इसका सही हो गया। और सभी यात्री को 22 अप्रैल को गया एयरपोर्ट से म्यांमार ले जाया जाएगा और ये सभी राजगीर, बोधगया, नालंदा और वाराणसी में फंसे हुए हैं। अब दोस्तों नाम आया म्यांमार का, तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। देखिए ये है म्यांमार का फ्लैग, ठीक है। म्यांमार की राजधानी है नेपिदिया और मुद्रा है क्याट और म्यांमार के राष्ट्रपति है you Win Myint, U Win Myint. और म्यांमार को स्वर्णिम पैगोडा का देश कहा जाता है। इसका पुराना नाम वर्मा था और भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा इसे भारत से अलग कर दिया गया था। और रंगून में अंतिम मुगल शासक बहादुर शाह जफर का मकबरा है। और इरावदी नदी म्यांमार की सबसे लंबी नदी है जिसकी लंबाई 1270 किलोमीटर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राज्य की महत्वाकांक्षी योजना हर घर नल का जल को कब तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है? तो हर घर नल का जल योजना जो है इसको जून 2020 तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। इस योजना को मार्च 2020 तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया था, लेकिन कोरोना के कारण अब यह लक्ष्य 2020 तक एक्सटेंड कर दिया गया है। और इसे राज्य सरकार के सात निश्चय योजना के तहत हर घर नल का जल योजना का क्रियान्वयन हेतु मुख्यमंत्री ग्रामीण पेयजल निश्चय योजना वर्ष 2016-17 में प्रारंभ किया गया था। इस योजना के तहत राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में प्रत्येक घर को वर्ष 2019-20 तक पाइप द्वारा शुद्ध जल उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में वर्ल्ड वॉइस डे कब मनाया गया है? तो वर्ल्ड वॉइस डे मनाया गया है दोस्तों 16 अप्रैल के दिन। ये ऑप्शन इसका सही हो गया। और इसका उद्देश्य दैनिक जीवन में आवाज के महत्व को दिखाना है। इस दिवस को 1999 में ब्राजील में society of laryngology and voice द्वारा शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कश्मीर में हुए आतंकी हमला में बिहार निवासी राजीव शर्मा शहीद हुए हैं। ये किस जिला के निवासी थे? तो राजीव शर्मा जो है ये वैशाली जिला के निवासी थे और ये शहीद हो चुके हैं। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। राजीव शर्मा जो थे ये C R C R P F के जवान थे और सीआरपीएफ का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स। और दोस्तों सीआरपीएफ का स्थापना हुआ था 27 जुलाई जुलाई उन्नीस सौ उनचालीस को और सीआरपीएफ का मुख्यालय कहाँ है? तो नई दिल्ली में है, ठीक है। अब दोस्तों ये थे राजीव वर्मा जो थे, राजीव शर्मा जो थे ये वैशाली जिला के थे। तो चलिए वैशाली जिला के बारे में कुछ जानते हैं। तो दोस्तों ये आ गया बिहार का मैप और ये रहा आपका वैशाली जिला। वैशाली जिला का सीमा और किस किस जिला से सटा हुआ है? तो देखिए मुजफ्फरपुर है, समस्तीपुर है, पटना है और सारण है। और वैशाली और पटना के बीच में दोस्तों गंगा नदी बहती है, ठीक है। अब दोस्तों नाम आया वैशाली का, तो चलिए इसके बारे में भी कुछ जानते हैं।
तो दोस्तों वैशाली जिला जो है ये तिरहुत प्रमंडल के अंतर्गत आता है। वैशाली जिला का मुख्यालय हाजीपुर में है। वैशाली जिले का स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था और तिरहुत प्रमंडल के अंतर्गत छह जिला आता है, मुजफ्फरपुर, पूर्वी चंपारण, पश्चिम चंपारण, सीतामढ़ी, वैशाली और शिवहर। और मुजफ्फरपुर से अलग होकर 12 अक्टूबर उन्नीस सौ बहत्तर को वैशाली जिला बना। और वैशाली जिला का प्रमुख भाषा यहाँ का बज्जिका है। और वैशाली का नामकरण महाभारत काल के इक्ष्वाकु वंशीय राजा विशाल के नाम पे हुआ था। वैशाली जिला का प्रमुख नदी गंगा और गंडक है। भगवान महावीर का जन्म 540 ईसा पूर्व में वैशाली के कुंडग्राम में हुआ था और वैशाली में ही द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन किया गया था, जो कि तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में कालाशोक के शासनकाल में हुआ था। विश्व का प्रथम गणराज्य वैशाली है और कनिंघम ने बसाड़ के अवशेष के आधार पर वैशाली के प्राचीन स्थल का पता लगाया था। और चिरांद जो कि छपरा को बोला जाता है और चेचर जो कि वैशाली को बोला जाता है, तो चिरांद और चेचर के उत्खनन में नवपाषाणकालीन अवशेष भी मिले हैं। अगला क्वेश्चन है, राज्य के किस अस्पताल में 100 बेड का पेडियाट्रिक इंटेंसिव केयर यूनिट यानी पीआईसीयू वार्ड बनाया जा रहा है? ठीक है, तो paediatric intensive care unit PICU ward जो बनाया जा रहा है 100 बेड का, वो एसकेएमसीएच मुजफ्फरपुर में बनाया जा रहा है। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। और 15 मई तक इसे तैयार करने का लक्ष्य रखा गया है। पिछले वर्ष मुजफ्फरपुर में एईएस, जिसको इंसेफ्लाइटिस या हिंदी में चमकी बुखार कहते हैं, तो एईएस से पीड़ित बच्चों की संख्या सबसे अधिक पाई गई थी मुजफ्फरपुर में। और इस बीमारी की शुरुआत एक्चुअली मुजफ्फरपुर से ही हुई थी पिछले साल गर्मी में, और इससे ढेर सारे बच्चे प्रभावित हुए थे और इसलिए मुजफ्फरपुर के एसकेएमसीएच में इसका निर्माण किया जा रहा है। और इस साल भी दोस्तों गर्मी शुरू हुआ है अभी और फिर से यह बीमारी दोहरा गया है और फिर से कई बच्चों में इस बीमारी को देखा गया है और अभी तक 11 बच्चे इस रोग से रोग के शिकार हो चुके हैं इस साल। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार के किस छात्र ने कोविड नाइन्टीन ऐप विकसित किया है? तो कोविड नाइन्टीन ऐप विकसित किए हैं दोस्तों अंकित कुमार। ए ऑप्शन इसका सही हो गया, जो कि बिहार के ही हैं। और अंकित कुमार भागलपुर का निवासी है। उनके द्वारा विकसित किया गया ऐप से जिले से लेकर पूरी दुनिया में कोरोना पीड़ितों की जानकारी प्राप्त किया जा सकता है। और इसके साथ ही इस ऐप में human helpline number, animal helpline number, live World Health Organization, situation report, India map द्वारा भी जानकारी प्राप्त किया जा सकता है। और अंकित जो है दोस्तों ये आईआईटी गुवाहाटी में इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के छात्र हैं। तो दोस्तों ये था आज का CURRENT AFFAIRS। चलते हैं कल के रिवीजन के तरफ। तो कल के रिवीजन का पहला क्वेश्चन है, उत्तर बिहार के बूढ़ी गंडक नदी से जमुआरी नदी को जोड़ा जाएगा, तो इस योजना से किस जिला के लोग लाभान्वित होंगे? तो इस योजना से दोस्तों समस्तीपुर जिला के सबसे अधिक लोग लाभान्वित होंगे। बी ऑप्शन इसका सही हो गया।
और दोस्तों दूसरा क्वेश्चन था कल का, हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार बिहार के किस जिला के भूगर्भ जल के स्तर में सबसे अधिक वृद्धि रिकॉर्ड किया गया है? तो ये गया जिला में किया गया है, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। तो आज कल के क्वेश्चन का सही उत्तर हो गया बी और सी, ठीक है। आज का रिवीजन का क्वेश्चन है, बिहार के किस व्यक्ति द्वारा किया गया कार हैकिंग पर रिसर्च को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चुना गया है? और आज का दूसरा क्वेश्चन है, राज्य सरकार ने रोड निर्माण के लिए अलकतरा उत्पादन को मंजूरी दी है, तो बिहार में कितने अलकतरा उत्पादन इकाई हैं? तो इस दोनों क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा या हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप ऑडियो में रिवीजन करना चाहते हैं, यानी ऑडियो सुनकर रिवीजन करना चाहते हैं, तो KHABARI APPLICATION पे HAMARA BIHAR चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जहां पे प्रतिदिन इस वीडियो का शाम में ऑडियो अपलोड किया जाता है, जिसे सुनकर आप रिवीजन कर सकते हैं। और KHABARI APPLICATION का लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और दोस्तों बिहार बजट का भी वीडियो अपलोड हो चुका है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आई बटन में भी लिंक मौजूद है। आई बटन क्लिक करके भी आप वीडियो पे जा सकते हैं और वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।